नमस्कार प्यारे साथियों, मैं कविता शरण हिंदी व्याख्याता आपके अपने YouTube channel K.V की कलम पर आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। साथियों, आखिरकार मेरे संघर्ष का अंत होने का दिन आ ही गया। बहुत लंबे इंतज़ार के बाद, लगभग पंद्रह महीने के इंतज़ार के बाद आखिरकार आज हमारे पद स्थापना आदेश, नियुक्ति आदेश जारी हो ही गई। मैं आज बहुत बहुत खुश हूँ, अपने आप को रोक नहीं पाई। छोटा सा वीडियो बनाऊँगी आपके लिए, क्योंकि मेरी यूट्यूब फैमिली को मुझे ये सूचना देनी है, अपनी खुशी उनके साथ बांटनी है, इसलिए छोटा सा वीडियो बनाऊँगी, बड़ा तो अपलोड नहीं हो पाएगा। उसके बाद दो दिन डॉक्यूमेंट बनवाने में बिजी रहूँगी। इकतीस को नहीं तो मैं एक फरवरी को तो ज्वाइन कर ही लूँगी साथियों। उस दिन आपके साथ फिर से अपने अनुभव साझा करूँगी कि कैसा रहा मेरा स्कूल में रजिस्टर में साइन करने का अनुभव और उसके बाद स्कूल का पहला दिन। आपके लिए मैं हमेशा प्रेरणा बनकर आपके सामने उपस्थित होती रहूँगी। आपकी कुछ सहायता भी करूँगी, तैयारी के दौरान भी आपके लिए कुछ वीडियो बनाऊँगी जो आपको आगे बढ़ने में मदद करें। और साथियों, मैं भगवान से दुआ करती हूँ कि आपके जीवन में भी ये दिन बहुत जल्दी आए। साथियों, लगे रहो धैर्य के साथ, निरंतरता बना बनाए हुए, क्योंकि सफलता एक दिन में नहीं मिलती, लेकिन एक दिन ज़रूर मिलती है। मैंने भी बहुत लंबा संघर्ष किया है, पढ़ाई के दौरान किया वो तो किया साथियों, लेकिन अब परिणाम का इंतज़ार करते करते, फिर काउंसलिंग शेड्यूल का इंतज़ार करते हुए और अब नियुक्ति आदेश का इंतज़ार करते हुए साथियों पागलों वाली सी स्थिति हो गई थी। बिल्कुल निराश हो गए थे, ऐसा लग रहा था पता नहीं हम हिंदी वालों के साथ क्या अन्याय कर रहा है सरकार या विभाग। शुरू से ये लेट लतीफ़ी सारी हमारे साथ ही हो रही है, चाहे वो डबल का परिणाम हो, चाहे फाइनल परिणाम हो, काउंसलिंग शेड्यूल हो या फिर पदस्थापना आदेश हो, हिंदी वालों के साथ हमेशा से ही लेट हुआ है सारा काम। बाकी के विषयों के व्याख्याताओं को ज्वाइन किए हुए चार पाँच महीने हो गए, लेकिन हम अब जाके फरवरी में ज्वाइन कर पाएंगे। पंद्रह अक्टूबर 2022 को हमारा एग्ज़ाम हो गया था। उसके बाद 2023 में जून में जाकर सात आठ महीने बाद हमारा परिणाम आया डबल का। जून के बाद अक्टूबर में जाकर वही चार महीने निकल गए। इकतीस अक्टूबर को मेरा फाइनल परिणाम आया था, करवा चौथ के व्रत से पहले वाले दिन, एक नवंबर को करवा चौथ का व्रत था। और आज तिलकुटा संकट चौथ का व्रत है। आज मेरे पदस्थापना आदेश हो गए। मैं आभार व्यक्त करती हूँ मेरे सभी यूट्यूब फैमिली का, मेरे सभी दोस्तों का, मेरे सभी परिवारजनों का, जिन्होंने मेरे लिए दुआ की। और बाबा बजरंगी का बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे बाबा ने आखिरकार मुझे मंजिल तक पहुँचा ही दिया। मैं बहुत जल्दी स्कूल में होंगी, इसीलिए आपसे कहती हूँ, आपके लिए हमेशा प्रेरणा बनी रहूँगी। आप मुझे देख सकते हो, मैंने भी बहुत कठिन परिस्थिति में बहुत लंबे संघर्ष के बाद ये सफलता पाई है। तो आप भी रुके नहीं बिल्कुल, जब भी निराश हो मेरा एक वीडियो देख लिया करें साथियों। और आज तो आज की जो खुशी है उसको शब्दों में बयान करना बहुत मुश्किल है। जिस दिन आप इस खुशी को अनुभव करोगे उस दिन आप महसूस कर पाओगे। और आप सबके लिए मैं दिल से दुआ करती हूँ साथियों कि मेरी यूट्यूब फैमिली के जितने भी मेरे साथी हैं, वो जिस भी मंजिल की और जा रहे हैं, जिस भी लक्ष्य की तैयारी कर रहे हैं, वो उनको बहुत जल्द 2024 में ही मिल जाए साथियों। बस उसके लिए आपको ईमानदारी से अपना कर्तव्य करना है, निरंतर लगे रहना है और धैर्य बनाए रखना है साथियों। यही सफलता की नींव होती है। सबसे पहले आपकी इच्छा शक्ति मजबूत हो, उसके बाद धैर्य और निरंतरता बहुत ज़रूरी है सफलता के लिए। वही मैंने बनाए रखी है इतने दिनों तक, तब जाकर अब आखिरकार सफल हुई हूँ साथियों। इंतज़ार तो बहुत लंबा करना पड़ा है। बीच में मैं तो कई बार डिप्रेशन की शिकार हो गई थी। ऐसा लग रहा था पता नहीं क्या होगा, कब आएगा, क्योंकि मेरे लिए ये नौकरी जीने मरने का सवाल थी। लेकिन फिर भी वो कहते हैं ना, देर आए मगर दुरुस्त आए, दुरुस्त आए गया साथियों। चाहे कुछ भी हो जाए, परिणाम आ जाए, काउंसलिंग भी हो गई, स्कूल में लौट कर दिए गए, लेकिन जब तक स्कूल में रजिस्टर में साइन नहीं हो जाते तब तक साथियों संतुष्टि नहीं होती है, क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सकता है। ये विभाग है, ये सरकारें हैं, इनको तो एक मिनट लगती है कहते हुए निरस्त हो गया, लेकिन एक तैयारी करने वाला अभ्यर्थी जानता है वो तैयारी करते हुए किस दौर से गुजर रहा होता है। और तैयारी के बाद भी ऐसा लगता था कि एग्ज़ाम होने के बाद तो बहुत जल्दी हमें स्कूल में भेज देंगे परिणाम आने के बाद, लेकिन नहीं पता था इतना लंबा समय लगता है। सारी प्रक्रिया पूरी होते होते साथियों पंद्रह महीने हो गए हमें एग्ज़ाम दिए हुए, और अब जाकर हम फरवरी में स्कूल में पहुंच पाएंगे। लेकिन फिर भी साथियों वो कहते हैं ना, समय से पहले और भाग्य से ज़्यादा कभी नहीं मिलता, तो शायद हमारा सही समय और हमारा भाग्य अभी खुला है, तो हम उसी समय स्कूल में पहुंच जाएंगे। तो साथियों आप सबके लिए दिल से दुआ है, आप सब भी बहुत जल्द कामयाब हो, आपके जीवन में ये दिन जल्दी से आए। आज का वीडियो में इतना ही। आज मैं बहुत बहुत खुश हूँ साथियों। धन्यवाद। जय हिंद।